हेलो दोस्तों, तो आज हम अपनी क्लास सिक्स RD Sharma के एक्सरसाइज 23.1 का पार्ट टू स्टार्ट करेंगे। इससे पहले हम, इससे पहले वाले पार्ट में हमने चार क्वेश्चंस कर लिए हैं, तो अब हम फिफ्थ क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। तो देखो फिफ्थ क्वेश्चन क्या कहता है, Study the bar graph representing the number of person in various age groups in a town shown in the figure. कहता है कि एक bar graph स्टडी करो जो कि इसका, इस क्वेश्चन के लिए बनाया गया है, उन्होंने दिया हुआ है, जिसमें अलग-अलग एज ग्रुप के जो पर्सन दिए हुए हैं कि भाई कितने एज ग्रुप से, जैसे नाइन, टेन से फिफ्टीन के एज ग्रुप के कितने लोग रहते हैं उस टाउन में, फिर ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव एज ग्रुप के लोग कितने रहते हैं, इस तरह से। अब ये कहता है कि observe the bar graph and answer the following questions. तो पहले हम bar graph देख लेते हैं, फिर क्वेश्चंस के आंसर करेंगे। तो ये हमारे पास हमारा bar graph है, ठीक है। ये देखो, ये हमें नंबर, नंबर दिया हुआ है इधर पर्सन, ये एज ग्रुप दी हुई है। जैसे टेन टू फिफ्टीन के एज ग्रुप के कितने लोग रहते हैं हमारे पास, फोर्टीन हंड्रेड। फिर उसके बाद ये जो है twenty to twenty five age group के लोग twelve hundred, thirty to thirty five eleven hundred, forty to forty five ten hundred या थाउजेंड भी बोल सकते हैं, fifty to fifty five nine hundred, sixty to sixty five eight hundred and seventy to seventy five three hundred. तो ये है हमारा bar graph. अब हम क्वेश्चंस देखते हैं क्या पूछे गए हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, what is the percentage of the youngest age group person over those in the oldest age group of person. Youngest और ओल्डेस्ट की हमें परसेंटेज किसकी निकालनी है, जो यंगेस्ट एज ग्रुप है, यानी ओल्डेस्ट से यंगेस्ट जितने ज़्यादा हैं उनकी परसेंटेज निकालनी है। तो हम देखेंगे हमारे पास यंगेस्ट एज ग्रुप कौन सा है, टेन टू फिफ्टीन, यानी दस से पंद्रह साल के बच्चे सबसे यंगेस्ट हैं, फोर्टीन हंड्रेड, और oldest seventy to seventy five यानी थ्री हंड्रेड। तो हम फोर्टीन हंड्रेड और थ्री हंड्रेड यूज़ करेंगे इसमें। तो फोर्टीन हंड्रेड हमारे पास यंगेस्ट है, उसमें से हम माइनस कर लेंगे थ्री हंड्रेड, ठीक है। तो कितने ज़्यादा बच्चे हैं हमारे पास, इलेवन हंड्रेड। अब हम इन इलेवन हंड्रेड का परसेंटेज निकालेंगे। इनका परसेंटेज हमारे पास कैसे आएगा, eleven hundred divided by three hundred multiply hundred. Percentage बनाने के लिए हम हंड्रेड से मल्टीप्लाई करते हैं। जब हम इसको कैंसिल करेंगे तो हमारे पास आंसर आ जाएगा three hundred sixty six two by three percentage, ठीक है। इस तरीके से आ जाएगा। आप इसको कैलकुलेट करेंगे तो भी यही आंसर आएगा। अब सेकंड देखो, कहता है what is the total population of the town. हमें पॉपुलेशन बतानी है टोटल टाउन की, तो हम क्या ऐड कर लेंगे, fourteen hundred, twelve hundred, eleven hundred, thousand, nine hundred, eight hundred and three hundred. तो सबको ऐड कर लेंगे।
तो सबको ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा? Fourteen hundred, twelve hundred, eleven hundred, thousand, nine hundred, eight hundred and three hundred. जब हम इन सबको ऐड करेंगे तो हमारे पास ये आंसर कितना हो जाएगा? सिक्सटी सेवन हंड्रेड। ठीक है, अब थर्ड पार्ट कहता है what is the number of person in the age group sixty to sixty five. Sixty to sixty five के जो पर्सन है उसमें देख लेते हैं। ये देखो सिक्सटी टू सिक्सटी फाइव, तो सिक्सटी टू सिक्सटी फाइव का जो नंबर है वो हमारे पास कितना है? एट हंड्रेड। तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा इसमें? एट हंड्रेड पीपल। अब देखो फोर्थ पार्ट क्या कहता है, how many person are more in the age group ten to ten fifteen than in the age group thirty to thirty five. कहता है थर्टी टू थर्टी फाइव में जितने लोग हैं ना उससे कितने ज़्यादा हैं इसके, तो इसमें टोटल फोर्टीन हंड्रेड और इसमें हमारे पास इलेवन हंड्रेड, तो कितने ज़्यादा हैं? फोर्टीन हंड्रेड माइनस कर देंगे हम इलेवन हंड्रेड फोर्टीन हंड्रेड में से, तो हमारे पास आंसर क्या आ जाएगा? फोर्टीन हंड्रेड माइनस इलेवन हंड्रेड, जो कि कितना हो गया हमारे पास? थ्री हंड्रेड। तो थ्री हंड्रेड क्या है? मोर हैं in age group, age group ten fifteen than in age group thirty to thirty five. ठीक है, अब फिफ्थ कहता है what is the age group of exactly twelve hundred person living in the town. कहता है उनकी क्या एज ग्रुप है जिन, जिनमें बारह सौ लोग आते हैं। तो देखो ट्वेल्व हंड्रेड किस में आते हैं हमारे पास? ट्वेल्व हंड्रेड ये कौन सी एज ग्रुप है हमारे पास? ये ट्वेंटी टू ट्वेंटी फाइव। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? Twenty to twenty five years age group. ठीक है, अब कहता है what is the total number of person living in the town in the age group fifty to fifty five. Fifty to fifty five में कितने रहते हैं? ये देखो फिफ्टी टू फिफ्टी फाइव, ये हो गया हमारे पास नाइन हंड्रेड। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा इसमें? Nine hundred people. एट्थ कहता है whether the population in general increase, decrease और remains constant with the increase in the age group. ये पूछ रहा है कि जैसे जैसे एज ग्रुप बढ़ रहे हैं हमारी पॉपुलेशन बढ़ रही है, घट रही है या क्या हो रहा है। तो ये देखो हमने जब ग्राफ देखा तो ये देखो यहाँ से यहाँ, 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 ये क्या हो रहा है, नीचे की तरफ जा रहा है लगातार। तो ये एज ग्रुप क्या हो रहा है हमारा, सॉरी पॉपुलेशन क्या हो रही है, लगातार घट रही है। तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा इसमें? डिक्रीज।
ठीक है, तो ये था हमारा फिफ्थ क्वेश्चन जो आपने कंप्लीट कर लिया है। अब सिक्स क्वेश्चन देखो क्या कहता है, read the bar graph shown in the figure and answer the following question. हम bar graph देख लेते हैं और फिर क्वेश्चंस के आंसर करते हैं। तो ये हमारा bar graph है, ये देखो इसमें क्या दिया हुआ है, इधर पॉपुलेशन दी हुई है और इधर सेंसस ईयर दिया हुआ है, यानी 1969 में इतनी पॉपुलेशन थी, 1976 में इतनी, इस तरीके से पॉपुलेशन दी हुई है ये अलग अलग। ठीक है, तो अब हम क्वेश्चंस देखते हैं अपने। फर्स्ट क्वेश्चन कहता है what is the information given in the bar graph. तो इन इन्फॉर्मेशन क्या दिया हुआ है हमें, हमें इन्फॉर्मेशन इसमें दी हुई है। हमारे पास ये पॉपुलेशन वाला नहीं है भाई, ये कमर्शियल बैंक वाला है। ठीक है, वो दूसरा ग्राफ देख लिया था हमने। हमारे पास कमर्शियल बैंक दिए हुए ईयर्स में, यानी 1969 में इतने कमर्शियल बैंक थे, 76 में इतने, 77 में इतने, 78 में इतने, ऐसे इस तरह से हमें कमर्शियल बैंक दिए हुए हैं। तो जब हम फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं तो इसमें क्या कहता है ये, what is the information given in the bar graph. तो इसमें क्या दिया हुआ है, हम लिखेंगे it represent, it का मतलब bar graph, it represents number of commercial banks, number of commercial, commercial banks in India during some years, कि कुछ ईयर्स के अंदर कैसे हमारे पास कमर्शियल बैंक्स रहे हैं, कितने रहे हैं ड्यूरिंग सम ईयर्स। अब सेकंड क्वेश्चन पूछता है what was the number of commercial banks in 1977। तो ये देखो 1977 में हमारे पास कित-, क्या नंबर था, 1977। अब ये देखो ये हमारे पास जो है वो 120 और 140 के बीच में आ रहा है, तो ये कितना हो रहा है, इसका आधा, यानी 120 और 140 के बीच में 130। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा इसका, वन, सॉरी यहाँ नहीं, यहाँ 130 बैंक्स। ठीक है, अब इसमें नेक्स्ट कहता है what is the ratio of the number of commercial bank in 1969 to 1980। 1969 में क्या रेशो था और 1980 में क्या है। 69 में हमारे पास है देखो 80 और 100 के बीच में आ रहा है 90, तो हम लिख लेंगे 90 रेशो 80 में देखते हैं हम, ये हमारे पास 80 है यहाँ तक, तो ये क्या हो रहा है, इसके बीच में आ रहा है 30। 1980, ये देखो 140 और 160 के बीच में आ रहा है, यानी 150, तो ये क्या हो जाएगा 90 रेशो 150। जब हम इसको ऐसे लिखेंगे 90 डिवाइड बाय 150 तो कैंसिल करेंगे, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, यानी क्या रेशो आ गया थ्री रेशो फाइव। ठीक है, अब कहता है स्टेट वेदर ट्रू और फॉल्स, हमें ये बताना है कि सही है गलत है। Number of commercial bank in 83 is less than double the number of commercial bank in 69। तो ये देखो number of commercial bank in 83, 83 में कितने हमारे पास, टू थर्टी, तो ये तो टू थर्टी है एटी थ्री वाले, ठीक है। कहता है कि ये डबल है किसका, जितने सिक्सटी नाइन में है, तो सिक्सटी नाइन में देखो कितने हैं हमारे पास, सिक्सटी नाइन में हमारे पास नाइन्टी हैं, तो ये हो गया नाइन्टी, यानी नाइन्टी का डबल, नाइन्टी टू ज़ा होता है वन एट्टी, ये तो वन एट्टी हुआ और ये टू थर्टी हो गया, यानी ये तो अब भी ज़्यादा है, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा हमारे पास, फॉल्स। इसने बोला था कि उससे उसका डबल कर देना, उससे कम है, ये तो उससे ज़्यादा है, तो ये हमारा फॉल्स हो गया। अब क्वेश्चन सेवन देखो, कहता है given below is the bar graph indicating the marks obtain out of fifty in maths paper by hundred student. सौ बच्चों ने पचास नंबर के पेपर में कितने नंबर लिए, उसका ग्राफ है। ग्राफ को पढ़ो और आंसर दो। तो हम ग्राफ देख लेते हैं सबसे पहले। तो ये देखो, ये हमारा ग्राफ है, ज़ीरो से नाइन के बीच में ट्वेंटी फाइव से ज़्यादा बच्चों के आए हैं, टेन से नाइनटीन के बीच में टेन से ज़्यादा बच्चे, ट्वेंटी ट्वेंटी नाइन के बीच में ट्वेंटी बच्चे, इस तरह से बच्चे दिए हुए हैं हंड्रेड। क्वेश्चन देखते हैं। It is decided to distribute the workbook on maths of the to the students obtaining less than 20 marks, giving one workbook to each of the students. If a workbook cost rupees 5, what sum is required to buy the workbook? कहता है जिनके बीस से कम नंबर आए ना उनके लिए मैं बुक्स खरीदनी है और एक बुक पाँच रुपए की है वर्कबुक, तो कहता है कि टोटल कितने रुपए हो जाएंगे हमारे पास। तो ये देखो, हम देख लेते हैं बीस से नीचे कितने बच्चे हैं। तो ये देखो टेन टू नाइनटीन, ये हमारे पास कितने हो गए, ट्वेंटी फाइव यहाँ तक हो गए, ठीक है। तो हमारे पास ये नेक्स्ट कितना हो गया, ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सेवन, तो यहाँ कितने बच्चे हमारे पास, ट्वेंटी सेवन। तो पहले लिख लेते हैं हम टोटल स्टूडेंट्स कितने हमारे पास, total students that is twenty seven plus बीस से नीचे ढूंढने हैं, यानी कि टेन टू नाइनटीन भी ऐड होएगा। तो ये देखो कितने हैं, टेन, ये देखो इलेवन, दो बॉक्स के साथ और दो बॉक्स के साथ ट्वेल्व, तो ये कितने हो गए हमारे पास, ट्वेल्व यहाँ हो गए। इनको जब जोड़ा हमने तो कितना हो गया, seven two nine two one three, ठीक है। तो थर्टी नाइन स्टूडेंट है। अब cost of one book, cost of one work book, one work book की कितनी है, सॉरी वर्क बुक आएगा भाई यहाँ पे, रुपीज़ फाइव। हमने कितनी खरीदनी है, थर्टी नाइन, तो हम निका-, निकालेंगे cost of thirty nine work book, rupees five multiply thirty nine, कितने हो गए हमारे पास, rupees one ninety five, five nine ज़ा फोर्टी फाइव, फोर फाइव थ्री फिफ्टीन, हाँ। तो ये इसने पूछा था ना कितने रुपए चाहिए, तो वन नाइन्टी फाइव। अब नेक्स्ट कहता है every student belonging to the highest mark group is entitled to get a prize of rupees ten, कि भाई हर एक बच्चा जिसके नंबर आए हुए हैं हाईएस्ट उसको दस रुपये देंगे, तो कितना अमाउंट चाहिएगा। तो देख लेते हैं हाईएस्ट मार्क्स। तो ये देखो हाईएस्ट मार्क्स फोर्टी टू फोर्टी नाइन है। अब ये हमारे पास कितने स्टूडेंट हैं, यहाँ ट्वेंटी हो रहा है और इससे कम यानी नाइनटीन हो रहे हैं।
हमारे इस ग्राफ के अकॉर्डिंग यहाँ पर कितने हो रहे हैं, नाइनटीन, ठीक है। अगर कोई ग्राफ में थोड़ा बहुत जैसे ऊपर नीचे हो जाए तो आप देख लेना, अदरवाइज़ अगर यही ग्राफ रहेगा इसी तरह से तो हमारा इतने ही, क्योंकि उसमें एग्जैक्ट नहीं दिए हुए ना। तो आसपास हमारे नाइनटीन हो गया, तो हमारे पास कितने रुपए हो जाएंगे टोटल, हमें देने हैं नाइनटीन स्टूडेंट्स को। तो टोटल स्टूडेंट्स कितने हैं हमारे पास, टोटल स्टूडेंट्स हम लिखेंगे नाइनटीन। अब हम लिखेंगे price to one student, one student कितने रुपए का है, रुपीज़ टेन। और स्टूडेंट कितने हैं, तो प्राइस टू नाइनटीन स्टूडेंट्स क्या हो जाएगा, ten multiply nineteen that is rupees one ninety, ठीक है। अब थर्ड देखो, कहता है every student belonging to the lowest mark group has to solve five problem. जिसके मतलब जिसमें सबसे कम, जिसके सबसे कम बच-, नंबर आए हैं उनको पाँच पाँच प्रॉब्लम सोल्व करनी है हर दिन। तो कितनी प्रॉब्लम्स जो वो सोल्व करेंगे हर दिन, ठीक है। तो हम देख लेते हैं लोवेस्ट कितने हैं, तो लोवेस्ट जीरो से नाइन है, ये देखो twenty five, twenty six, twenty seven students हैं। तो ट्वेंटी सेवन स्टूडेंट्स हैं, यानी कि lowest marks holder students, number of lowest marks holder students कितना है, कितने बच्चों के आए हैं, तो हमारे पास ये आए हैं ट्वेंटी सेवन बच्चों के, ठीक है। और, अ, प्रॉब्लम कितनी सॉल्व करनी है, number of problems solve by one student. एक स्टूडेंट हमारे पास कितनी करेगा, फाइव प्रॉब्लम, और हमें प्रॉब्लम्स कितनी सॉल्व करवानी है, ट्वेंटी सेवन स्टूडेंट से करवानी, तो क्या हो जाएगा फाइव मल्टीप्लाई ट्वेंटी सेवन। जब इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आंसर कितना आएगा, वन थर्टी फाइव, ठीक है। तो हमारा इसका आंसर हो जाएगा वन थर्टी फाइव, यानी इतनी प्रॉब्लम सॉल्व करवानी है। अब फोर्थ देखो, स्टेट वेदर ट्रू और फॉल्स है, ट्रू और फॉल्स है। कहता seventeen student have obtained marks ranging from forty to forty nine. भाई सेवनटीन परसेंट स्टूडेंट्स ने मार्क्स निकाले हैं। भाई ये देखो यहाँ सेवनटीन आएगा, देखो यहाँ सेवनटीन लिखा है ना, तो भाई हमारे पास ये भी ना, ये नाइनटीन, ये सेवनटीन के आसपास होगा, तो हम इसको सेवनटीन लिखेंगे यहाँ, और यहाँ भी सेवनटीन, ये हमारे ग्राफ में क्योंकि एग्जैक्ट नहीं दिया हुआ उसमें, यहाँ सेवनटीन तो यहाँ भी वन सेवेंटी आ जाएगा, ठीक है। अब ये देखो कहता है सेवनटीन पर सेवनटीन परसेंट स्टूडेंट्स के मार्क्स आए हैं फोर्टी टू फोर्टी नाइन, अब forty two forty nine highest है और ये सेवनटीन परसेंट के ही हैं, तो ये क्या हो जाएगा हमारे पास ट्रू। कहता है फिफ्टी नाइन स्टूडेंट है जिन्होंने मार्क्स लिए हैं टेन टू नाइनटीन के ग्रुप में, तो अब देखो टेन टू नाइनटीन, ये देखो ये क्या है, ये फिफ्टी नाइन स्टूडेंट है तो टेन और फिफ्टीन के बीच में ही है, तो ये हमारे पास क्या हो जाएगा फॉल्स।
फिफ्थ कहता है what is the number of students getting less than twenty marks twenty marks से नीचे कितने बच्चों के आए हैं? तो ये देखो ट्वेंटी मार्क्स से नीचे कितने बच्चों के आए हैं? यहाँ पर तो हमें पता है कि ट्वेंटी सेवन है, ये कितने हो गए हमारे पास? Twenty seven ten eleven twelve तो ट्वेल्व यहाँ हो गए, यानी टोटल कितने बच्चे हो गए हमारे पास? Twenty seven plus twelve that is thirty nine students ठीक है? नेक्स्ट कहता है what is the number of students getting more than twenty nine twenty nine से ज़्यादा कितने बच्चों के आए हैं? तो देखो ग्रुप देखेंगे हम। थर्टी टू थर्टी नाइन वाले ऐड होंगे और फोर्टी टू फोर्टी नाइन ये हमें पता है कितने सेवनटीन है हमारे पास। तो ये हमारे पास कितने हो जाएँगे देखो, ये ट्वेंटी फाइव थे यहाँ तक तो ट्वेंटी फाइव से एक नीचे यानी ट्वेंटी फोर तो हम क्या ऐड करेंगे हमारे पास? Twenty four plus seventeen that is forty one students ठीक है? सेवन्थ कहता है what is the number of student getting marks between nine and forty nine और फोर्टी के बीच में कितने बच्चों के आए हैं? अभी देखो ये तो ज़ीरो से नाइन हो गया, यानी नाइन से ऊपर, यानी टेन से लेके और इनके बीच में ये सभी बच्चे। तो टेन से नाइनटीन ये हमारे पास कितने हो गए? ट्वेल्व। ठीक है, हम लिखते जाएँगे। तो हम यहाँ लिखते जाएँगे, यहाँ पर कितने हो गए हमारे पास? ट्वेल्व स्टूडेंट्स प्लस। उसके बाद ये देखो, ये हमारे पास कितने हैं टोटल? ये तो दिख रहा है साफ ट्वेंटी स्टूडेंट्स, तो ट्वेंटी को भी ऐड कर देंगे हम। तीसरा फोर्टी तक देखना ना, यानी थर्टी तो थर्टी नाइन सारे ऐड होंगे। तो ये देखो ट्वेंटी फोर से ट्वेंटी फाइव यहाँ हो रहा है, इससे एक कम, यानी ट्वेंटी फोर, तो ये हो जाएँगे हमारे पास ट्वेंटी फोर। टोटल स्टूडेंट कितने होंगे जोड़ देंगे, two four two six one two three two five, यानी फिफ्टी सिक्स स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिनके नाइन और फोर्टी के बीच में मार्क्स आए हैं। ठीक है, अब कहता है what is the number of student belonging to the highest mark group. कितने हाईएस्ट मार्क ग्रुप कौन सा है, ये वाला कितने स्टूडेंट्स हैं, सेवनटीन, तो हम ये लिख देंगे सीधा आंसर सेवनटीन। ये हो गए हमारे सेवनटीन स्टूडेंट्स। अब नाइन्थ कहता है what is the number of student obtaining more than nineteen marks. Nineteen marks से कितने बच्चों के ज़्यादा आए हैं, तो ये देखो नाइनटीन से ज़्यादा यानी यहाँ से, तो ये ट्वेंटी हो गए, तो ट्वेंटी लिख लेंगे हम अपना, ट्वेंटी प्लस ट्वेंटी फोर। उसके बाद हमारे पास ये हमने देखा था यहाँ पर ट्वेंटी, ट्वेंटी फोर और ये कितना हमारे पास सेवनटीन, तो हम इसको ऐड कर देंगे सेवनटीन। जब हम इसको ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा, seven four eleven one two two four two five और वन सिक्स, तो सिक्सटी वन स्टूडेंट्स हमारे पास क्या हो गए, ऐसे बच्चे हो गए जिनके नाइनटीन से ज़्यादा मार्क्स हैं। अब ये देखो read the following bar graph. अब हमें इसका भी bar graph देखना और क्वेश्चंस के आंसर करने हैं। तो ये हमारे पास क्वेश्चन एट का इस तरह से bar graph है, इसमें दिया हुआ है गवर्नमेंट कंपनीज और इधर दिया हुआ है ईयर्स, ठीक है, इस तरह से। तो फर्स्ट क्वेश्चन पूछा है कि इन्फॉर्मेशन बताओ क्या दी हुई है bar graph के द्वारा, तो हम इसमें क्या लिखेंगे, it represents, it represents number of government companies, companies या फुल फॉर्म लिख सकते हो यहाँ पर, in India during some years, in India during some years.
ठीक है, अब सेकंड कहता है state each of the following whether true और फॉल्स, हमें ट्रू और फॉल्स बताना है। अब देखो the number of government companies in 1957 to 1982 is one ratio nine, तो देख लेंगे हम 1959, तो देखो 1957 में हमारे पास 50 है, ठीक है, हम देख लेते हैं यहाँ पर सॉल्व कर लेंगे पहले इसको, 50 रेशो 1982, 82 ये है, तो ये हमारे पास कहाँ तक जा रहा है, ये देखो 350 और 400 के बीच में जा रहा है, यानी कि लगभग 375। तो जब हम इनका रेशो निकालेंगे तो वन रेशो नाइन किसी कीमत पे नहीं आएगा, क्योंकि अगर इससे कैंसिल करेंगे 5 से भी इसको तो भी नहीं आएगा। तो ये हमारे पास क्या है, फॉल्स है, ठीक है, क्योंकि सेम रेशो नहीं आ रहा है। अब ये देखो इसका रेशो निकाल भी सकते हैं आप चाहे तो। सेकंड कहता है number of government companies have decreased over year 57 to 1983। कहता है 57 से 83 तक यहाँ तक डिक्रीज हुई है, जबकि ये क्या हुई है, इंक्रीज हुई है, तो ये भी हमारे पास क्या हो गया, फॉल्स। और यहाँ पर हमारा वीडियो का पार्ट सेकंड जो होता है कंप्लीट। जो बाकी क्वेश्चंस बचे हैं वो करते हैं वीडियो के नेक्स्ट पार्ट में। तब तक के लिए आप इसको अच्छे से कीजिए। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स में कमेंट करके।